हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल एस्ट्रोलॉजी टिप्स हिंदी में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सपने में पानी देखना शुभ या फिर अशुभ, करोड़ों में से एक को आता है यह सपना। दोस्तों, नींद में सपने होना कोई नई बात नहीं है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सपने हमें भविष्य की ओर इशारा करते हैं। सपने में मिलने वाले इन संकेतों को जानने के लिए कई लोग स्वप्न शास्त्र की मदद लेते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार हर सपने का अपना एक अलग अर्थ होता है। शास्त्रों के माने तो सपनों का हमारे वास्तविक लाइफ में काफी प्रभाव पड़ता है। कई लोगों को सपने में पानी दिखाई देता है, यानी यह पानी आप नदी, तालाब या फिर कुंड आदि में देख सकते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अलग अलग जगह पर पानी को देखने का अलग अलग फल मिलता है। कई बार सपने में पानी को देखना आपके जीवन को खुशियों से भर देता है और कई बार यह किसी अप्रिय घटना की ओर इशारा करता है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सपने में पानी देखना किस बात की ओर संकेत करता है। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल एस्ट्रोलॉजी टिप्स हिंदी में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। सपने में बहता हुआ पानी देखना। सपने में यदि आप बहता हुआ पानी देखते हैं तो इसका अर्थ यह होता है कि आपके जीवन में उतार चढ़ाव की परिस्थितियां आ सकती हैं। मुश्किलें आएंगी, लेकिन ये मुश्किलें ज्यादा देर तक नहीं ठहर पाएंगी। बहते पानी का संकेत यह भी है कि आपका किसी से वाद विवाद हो सकता है। सपने में नदी देखना। स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि आप सपने में नदी देखते हैं तो यह बहुत ही शुभ संकेत की ओर इशारा करता है। सपने में खुद को पानी में तैरते हुए देखना भी काफी शुभ होता है। सपने में नदी देखने का मतलब होता है कि जल्द ही आपके सपने और इच्छाएं पूरी होने वाली है। कुल मिलाकर सपने में नदी देखना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको जल्द ही सफलता प्राप्त होने के नए अवसर प्राप्त होंगे। सपने में समुद्र देखना। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में समुद्र का पानी देखना शुभ नहीं माना जाता, क्योंकि समुद्र का पानी खारा होता है और सपने में समुद्र का पानी इस बात की ओर इशारा करता है कि आपका किसी से वाद विवाद हो सकता है। यदि आप ऐसा सपना देखते हैं तो अपनी वाणी पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए। सपने में बाढ़ का पानी देखना। सपने में बाढ़ का पानी देखना भी शुभ नहीं माना जाता। स्वप्न शास्त्र के अनुसार इसका अर्थ होता है कि आपको कोई अशुभ समाचार प्राप्त हो सकता है, अतः सपने में गंदा पानी देखना अच्छा नहीं माना जाता। स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि आप सपने में बारिश होते हुए देखते हैं तो यह काफी शुभ संकेत देता है। इसका अर्थ है कि आपकी असल जिंदगी में आपको कोई शुभ समाचार मिलने वाला है। यह सपना आपको सफलता मिलने का संकेत देता है, यानी आपको कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। सपने में कुएं का पानी देखना। सपने में कुएं का पानी देखना भी शुभ होता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार यह सपना धन लाभ का संकेत देता है। इस सपने का अर्थ यह होता है कि आपको अचानक धन लाभ हो सकता है। इसके अलावा यह सपना कार्यों में सफलता और नौकरी व्यापार में तरक्की की संभावना की ओर भी संकेत करता है। दोस्तों, इसके अलावा यदि आप सपने में कहीं भी साफ पानी देखते हैं तो सपने में साफ पानी इस बात की ओर संकेत देता है कि आपकी कोई पुरानी इच्छा बहुत जल्द ही पूरी हो सकती है और आपको जीवन में कोई सुनहरा अवसर मिल सकता है या आपको करियर में आगे बढ़ने का चांस भी मिल सकता है। और वहीं सपने में गंदा पानी देखना शुभ नहीं माना जाता।
ऐसा सपना आने पर आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए और किसी पर भी बहुत अधिक विश्वास करने से बचना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही एस्ट्रोलॉजी टिप्स हिंदी में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।